दोस्तों बात करने वाले हैं इंडियन एयरफोर्स भारतीय वायुसेना AFCAT 2024 का जो है एडवर्टाइजमेंट जारी कर दिया गया है। इसका जो है ऑनलाइन का डेट भी आ चुका है, साथ ही साथ इसका जो है क्वालिफिकेशन, Age Limit, सैलरी और कितना दौड़ होता है, इसके अलावा हम जो है सिलेक्शन प्रोसेस के ऊपर भी चर्चा करेंगे, Syllabus के ऊपर भी यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। Age Limit क्या रहेगा फॉर्म भरने के लिए, अप्लीकेशन फ़ी क्या रहेगा, इन सभी इंफॉर्मेशन को जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। AFCAT 2024 जो है आ चुका है, बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी होती है। जो भी कैंडिडेट्स ग्रेजुएशन किए होते हैं या बी बी टेक किए होते हैं या थ्री इयर्स वाला अगर आपने जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट किया तो भी फॉर्म को भर सकते हैं। तो हर कैंडिडेट्स को यहाँ पे मौका मिलता है इंडियन एयरफोर्स ज्वाइन करने के लिए। तो आइए जानते हैं, सबसे पहले हम इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन को देखते हैं। ये देखिए, मैंने जो है ये शॉर्ट नोटिफिकेशन जो है DABP की ऑफिशियल वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ देखिए ये एडवर्टाइजमेंट संख्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये एडवर्टाइजमेंट संख्या आपको DABP की ऑफिशियली वेबसाइट पे अभी मिलेगा। फिलहाल इनके एयरफोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे पहले कि आपका जो ऑनलाइन है वो कब से स्टार्ट हो रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मेन एंड वुमेन दोनों कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई करेंगी और यहाँ पे आपका दिया गया है कि ओपन ऑन एक दिसंबर 2023, एक दिसंबर 2023 से फॉर्म फिलअप स्टार्ट होगा सुबह ग्यारह बजे से और 30 दिसंबर 2023 तक आप लोग फॉर्म को अप्लाई करेंगे। इस वेबसाइट से जाके आपको फॉर्म को भरना या F cat dot C dec dot in की वेबसाइट पर भी आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। Air force common admission test AFCAT, जिसका जो है AFCAT का फुल फॉर्म है air force common admission test zero one slash दो हज़ार चौबीस एडवर्टाइजमेंट संख्या देख सकते हैं आप। एनसीसी स्पेशल एंट्री, इसका जो कोर्स होगा वो आपका जनवरी दो हज़ार पच्चीस पच्चीस में यहाँ पे होगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में यहाँ पे दिखाया गया है। इस साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे जो है शॉर्ट सर्विस कमीशन SSC जिसका शॉर्ट फॉर्म है, flying branch and ground duty में टेक्निकल नॉन टेक्निकल पोस्ट आपको रहने वाले हैं। साथ ही साथ जो है एनसीसी जो स्पेशल एंट्री स्कीम होता है उसको भी यहाँ पे रखा गया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो AFCAT में आपका जो है फ्लाइंग एंड टेक्निकल और नॉन टेक्निकल जो है पोस्ट यहाँ पे रहते हैं, तीन तरह के पोस्ट हैं। अब इसमें देखिए फ्लाइंग में आपका 28 पोस्ट है मेन के लिए, 10 वुमेन के लिए। वैकेंसीज दिखाया गया, मेन के लिए अलग और वुमेन के लिए अलग दिया गया है। इसके वजह से ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल में आपका यहाँ पे पोस्ट दिखाया गया है, फीमेल के लिए यहाँ पे पोस्ट दिखाया गया है। ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक्निकल में आपका देखिए यहाँ पे अलग अलग जो है सिस्टम वाइज यहाँ पे जो है दिखाया गया है, वीपन सिस्टम वाइज, जैसे ब्रांच में, एडमिन में, एलजीएस में, ACCTS में, ईडीएन में, मेट में, ईडीएन एजुकेशन वाला में, फिर इसी तरह से फीमेल के लिए यहाँ पे दिखाया गया है। इसकी वजह से यहाँ पे एनसीसी फ्लाइंग ब्रांच के लिए यहाँ पे अलग से जो है टेन परसेंट रिजर्वेशन होता है, तो यहाँ पे दे दिया गया है। यानी यहाँ पे अगर हम बात करें ओवरऑल पोस्ट की तो तीन सौ के आसपास यहाँ पे पोस्ट आपके रहने वाले हैं नंबर ऑफ वैकेंसी। तो शानदार अपॉर्चुनिटी है।
इसकी बस यहाँ पे type of commission, age limit यहाँ पे आपको देखिए दे दिया गया है कि आपका जो है फ्लाइंग ब्रांच में फॉर्म भरते हैं तो 20 से 24 ईयर्स के बीच आपका जो है यहाँ पे एज रखा गया है, जो 1 जनवरी 2025 को काउंट करे जाएंगे आपका डेट ऑफ बर्थ। या डेट ऑफ बर्थ का रेंज दिया 2 जनवरी 2001 से लेकर 1 जनवरी 2005 के बीच, इस दिन भी आपका डेट ऑफ बर्थ है तो फॉर्म को भर सकते हैं। और यहाँ पे अपर एज में छूट दिया गया है उनके लिए जिन्हों जिनको यहाँ पे करंट कमर्शियल पायलट का लाइसेंस है, जो डीजीसीए के द्वारा अप्रूव्ड, मतलब उनके द्वारा इशू किया गया कमर्शियल पायलट लाइसेंस है, जो कि इसका उम्र अपर एज में 26 ईयर मिल जाता है। मतलब अगर कोई candidates current commercial pilot licence hold करता है, जो डीजीसीए के द्वारा अप्रूव्ड किया गया लाइसेंस हो, वो, वो यहाँ पे अपर एज में छूट ले सकता है 2 साल का। उनका डेट ऑफ बर्थ जो है यहाँ पे आपको दिया गया है। अब यहाँ पे अगर कोई जीडी नॉन टेक्निकल और टेक्निकल ब्रांच से आवेदन देना चाहता है तो इसमें 20 से 26 ईयर्स जो है उनको उम्र सीमा यहाँ रखी गई है। ये भी 1 जनवरी 2025 को काउंट करे जाएंगे। 2 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर 1 जनवरी 2005 के बीच इस दिन भी आपका डेट ऑफ बर्थ है तो टेक्निकल नॉन टेक्निकल में आप आवेदन दे सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे एक बार तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। यहाँ पे जो है फ्लाइंग और ये दोनों का अलग से डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे अलग है और फ्लाइंग का थोड़ा सा अलग है, तो आप इस प्रकार से चेक कर सकते हैं आपका डेट ऑफ बर्थ। अब यहाँ पे नोटिफिकेशन की जानकारी बोला गया कि आपका जो है इस वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो अभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आया हुआ है, मैंने बताया ना डीएवीपी की वेबसाइट पे आपको अब ये नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। डिटेल नोटिफिकेशन कुछ दिन बाद आपको जो है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ ट्रेनिंग बोला गया है तो आपका जो है जनवरी 2025 में स्टार्ट हो जाएगा फर्स्ट वीक में। ट्रेनिंग कहाँ होता है तो एयरफोर्स एकेडमी दुंडीगल हैदराबाद, देख रहा ना, तो ये आपका ट्रेनिंग रहता है। यहाँ पे दिया गया है कि ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग होता है flying and ground duty technical branch के लिए बासठ वीक का, और जो ground duty non technical branch है उस उनका बावन वीक का यहाँ पे ट्रेनिंग जो है होता है। सैलरी की बात करें तो Indian air force offer you seventh CPC जो आपका सैलरी लेवल है वो रहता है फ्लाइंग ऑफिसर के लिए छप्पन हज़ार एक सौ से लेकर एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ आपका जो है ये पे मैट्रिक्स होता है। और लेवल टेन की सैलरी होती है, एमएसपी आपका पंद्रह हज़ार पाँच सौ भी यहाँ पे देखने को मिलता है। तो बहुत ही शानदार ये अपॉर्चुनिटी होती है सैलरी के मामले में भी, और ये बहुत ही अच्छी जॉब मानी जाती है एयरफोर्स की। एक तरह से आप ऑफिसर बनते हैं। इसके अलावा यहाँ पे अलाउंसेंस वगैरह के बारे में बताया गया है, जिसमें कि आपका flying, transport, technical, field area, special compensatory, जैसे हिल एरिया में जाएंगे तो उसका थोड़ा सा सैलरी बढ़ जाता है, स्पेशल फोर्स, सियाचिन, आइसलैंड, ये सब आपके अलाउंसेंस होते हैं। इसकी वजह से प्रिविलेंस के बारे में बताया गया है। इसकी वजह से आपका जो है इंश्योरेंस होता है, स्पोर्ट्स और एडवेंचर भी आपको यहाँ पे मिलते हैं। तो ये सारे चीज़ें यहाँ पे आपको बताई गई है। इसकी वजह से एक चीज़ बोला गया है कि टैटूज आपके जो बॉडी में होते हैं वो परमानेंट टैटू आपके बॉडी में नहीं होना चाहिए।
इसके बाद यहाँ पे आपको जो नारकोटिक्स के बारे में बताया गया कि आप ड्रग्स वगैरह ये सब जो है बैंड है, ये सब आप यूजेस या पोजीशन नहीं होने चाहिए। इसके बाद यहाँ पे जो है conduct of online testing of AFCAT examination and fee structure, तो पाँच सौ पचास रुपये आपका जो है ऑनलाइन फ़ी देना है प्लस जीएसटी फॉर्म भरने के लिए, या आपका एप्लीकेशन फ़ी लगेगा। यहाँ पे candidates must be unmarried, candidates जो है अनमैरिड होने चाहिए। एक चीज़ और, अगर कोई एनसीसी स्पेशल एंट्री के लिए फॉर्म भरता है उनको फी यहाँ पे नहीं लगता, उनका फॉर्म फी माफ़ होता है। तो ये शॉर्ट नोटिफिकेशन में जानकारी दिया गया है। इसकी बस यहाँ पे जो है आपका ट्रेल अलाउंसेंस भी मिलता है। इसकी बस यहाँ पे आपको जो है फिजिकल कंडीशनिंग के बारे में बताया गया। वन मील का रनिंग करना होता है, वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की रनिंग जिसको बोलते हैं, वन मील का मतलब वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर होता है, सोलह सौ मीटर। दस मिनट में दस पुशअप करने होते हैं, तीस चिनअप्स आपको करने होते हैं। क्वायरी का यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर, डिस्क्लेमर वगैरह दिया गया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अब हम बात करते हैं इसमें आपका जो है फॉर्म कब से भरे जाएंगे, तो एक दिसंबर से। तो एक दिसंबर को मैं एक प्रॉपर वीडियो लेकर आऊँगा कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भर के बता दूंगा ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। और ये वैकेंसी हर साल आती है, एवरी ईयर जो है ये वैकेंसी आपको देखने को मिलती है, हर साल वैकेंसी आती है। तो अगर हम बात करें इसके क्वालिफिकेशन की, तो जो प्रीवियस नोटिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका जो है Eligibility रहता है। फ्लाइंग ब्रांच के लिए यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको सबसे पहले बोला गया कि आप बारहवीं लेवल जो है पचास परसेंट मार्क्स के साथ फिजिक्स मैथ के साथ पास होने चाहिए। एंड बोला गया है कि ग्रेजुएशन भी होना चाहिए थ्री इयर्स का साठ परसेंट मार्क्स के साथ, तो फॉर्म भर सकते हैं। या आप जो है बी बी टेक किए हैं फोर इयर्स कोर्स वाला तो भी फॉर्म भर सकते हैं, साठ परसेंट मार्क्स होने चाहिए। या आप जो है A and B examination pass किए हो section A B of associate member of institute of engineering से या एरोनॉटिक्स सोसाइटी ऑफ इंडिया से, तो भी आप फॉर्म को भर सकते हैं, साठ परसेंट मार्क्स होने चाहिए। तो ये आपका फ्लाइंग ब्रांच के लिए क्वालिफिकेशन है। इसके बाद से यहाँ पे जो टेक्निकल ब्रांच है उसके लिए यहाँ पे बोला गया है कि पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए physics and math ten plus two level में, और साथ ही साथ फोर इयर्स का डिग्री भी आपके पास होने चाहिए ग्रेजुएशन का, जिसमें बी बी टेक जो होता है वो आपका इंजीनियरिंग डिग्री टेक्नोलॉजी वाला जो डिग्री होता है वो, तो आप फॉर्म को भर सकते हैं टेक्निकल ब्रांच में। वहीं नॉन टेक्निकल ब्रांच में अलग अलग जो है पोस्ट है, जैसे कि अलग अलग ब्रांच है, जैसे कि वीपन सिस्टम ब्रांच में, इसकी वजह से एडमिनिस्ट्रेशन एंड लॉजिस्टिक ब्रांच में, तो यहाँ पे अलग अलग आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन जो है दिया गया है। इसकी वजह से अकाउंट्स ब्रांच के लिए अलग क्वालिफिकेशन है, इसकी वजह से एजुकेशन ब्रांच में अलग से क्वालिफिकेशन है, मेट्रोलॉजी में आपका अलग से ब्रांच, अगर अलग ब्रांच में क्वालिफिकेशन है, तो आप एक बार इस तरह से देखेंगे। बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सबसे पहले आपका जो है यहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होता है, सिर्फ इंग्लिश में ही आपके सारे क्वेश्चंस रहते हैं। थ्री मार्क्स का आपको जो है यहाँ पे एक करेक्ट आंसर का जो है यहाँ पे मिलता है तीन number. One mark will be deducted every incorrect answer, एक गलत आप जो है जवाब देते हैं तो एक नंबर काट लिया जाता है, निगेटिव मार्किंग यहाँ पे होता है। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं General awareness, verbal ability in English और न्यूमेरिकल एबिलिटी एंड रीजनिंग, इसके से मिलिट्री एप्टीट्यूड टेस्ट यहाँ पे रहता है। नंबर ऑफ क्वेश्चन हंड्रेड, तीन सौ मार्क्स, दो घंटे आपको समय यहाँ पे मिलता है। तो पहला एग्जाम होता है, इस तरह से आप देखेंगे। यहाँ पे आपका Syllabus दिया गया है। आप यहाँ पे इंग्लिश से जो है किस किस जो है विषय से क्वेश्चंस रहते हैं, सब्जेक्ट से, general awareness, numerical ability, reasoning and military aptitude test यहाँ पे रहता है। तो रिटन टेस्ट यहाँ पे आपका रहता है। इसके बाद से यहाँ पे रीजनिंग के बारे में बताया गया। तो ये आपका Syllabus रहता है। आप एक बार डिटेल नोटिफिकेशन पढ़ना चाहते हैं तो AFCAT के ऑफिशियली वेबसाइट पे आप आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है सारी जानकारी मिल जाएगी। आप यहाँ पे ट्रेनिंग के बारे में, सिलेक्शन के बारे में यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में यहाँ पे भी सारी जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है। आप एक बार सभी चीज़ों को आप ज़रूर पढ़ेंगे। अलग अलग स्टेज में इनका सिलेक्शन होता है। रिटन एग्जाम के Syllabus अलग है और उसके बाद से आपका जो बाकी जो स्टेजेस हैं वो भी यहाँ पे दिया गया है। कब आपका जो है टेस्ट क्या क्या होने वाला है, मेडिकल, फिजिकल, ये सब आपका होने वाला है। तो ये आप एक बार ज़रूर पढ़ेंगे। सिलेक्शन प्रोसेस में जाके गाइडलाइंस भी पढ़ेंगे। प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से क्वेश्चन पेपर भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिया हुआ है। अलाउंसेस वगैरह के बारे में, बेनिफिट्स वगैरह के बारे में बताया गया है। कैरियर में आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं, तमाम चीज़ें यहाँ पे दिया हुआ है। तो आप एक बार जो है इस वेबसाइट पर आप जरूर विजिट करेंगे। तो एक दिसंबर से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो रहे हैं। जैसे इसका आवेदन शुरू होगा मैं आप लोग को प्रॉपर एक वीडियो बना के बता दूंगा कैसे फॉर्म को भरना है, स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भर के बता दूंगा। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।